नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। देखिए, tejashwi yadav की एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ने वाली है। जी हां, tejashwi yadav की विधानसभा की सदस्यता भी जा सकती है। ये खबर निकल कर आई है गुजरात से। tejashwi yadav की विधानसभा की सदस्यता जा सकती है, यानी कि अब वो बिहार के डिप्टी सीएम भी नहीं रहेंगे। ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि ऐसा कयास लगाया जा रहा है, ऐसा अनुमान किया जा रहा है। दरअसल पूरा मामला जुड़ा हुआ है गुजरात को लेकर। tejashwi yadav ने बिहार विधानसभा सत्र के दौरान पत्रकारों से बातचीत करते हुए गुजरातियों को लेकर एक शब्द का इस्तेमाल किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि गुजराती लोग ही ठग होते हैं। देखिए कितने लोग भाग जा रहे हैं, किन्हीं पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। तो गुजराती शब्द और ठग को लेकर tejashwi yadav के खिलाफ अहमदाबाद के कोर्ट में जो है एक केस दर्ज किया गया है। जो कारोबारी हरेश मेहता हैं, उन्होंने tejashwi yadav के खिलाफ केस दर्ज किया था। ये जो 26 अप्रैल को इसके खिलाफ में केस दर्ज किया गया था, जिसकी सुनवाई होनी है। इस सुनवाई के मुताबिक अगर tejashwi yadav पर कोर्ट अगर कोई फैसला सुनाती है तो tejashwi yadav का सदस्यता जो है, विधानसभा की सदस्यता है, जो विधायकी है, वो चली जाएगी अगर सजा होती है तब। अब ये बातें इसलिए बोली जा रही है और कयास लगाए जा रहे हैं कि इसी तरीके से कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने मोदी सरनेम को लेकर कर्नाटक में चुनावी भाषण के दौरान अपने बयान को दिया था। उन्होंने बोला था कि मोदी जो सरनेम है वो लोग चोर होते हैं। इसी बात को लेकर सूरत कोर्ट ने उनकी लोकसभा की सदस्यता जो चली गई उसी फैसले के बाद गई थी। इस मामले पर सूरत कोर्ट ने उन्हें दोषी ठहराया था, जिसके बाद उन्हें दो साल की सजा का ऐलान किया गया था। उसी को तहत राहुल गांधी की सदस्यता चली गई थी। तो अब tejashwi yadav की, यानी कि tejashwi yadav जिस तरीके से गुजरात को लेकर शब्द का इस्तेमाल किए थे, उन्होंने मीडिया के सामने खुलेआम तौर पर ये बात कहा था कि गुजराती जो होते हैं, बहुत सारे गुजरातियों को उन्होंने नाम भी गिनाया था जो कारोबारी थे। हालांकि उनकी मंशा कारोबारी के जो नाम था उसका, लेकिन गुजरात शब्द को लेकर कारोबारी हरीश मेहता ने Ahmedabad Court में जो है 26 अप्रैल को एफआईआर के बाद शिकायत दर्ज कराई थी, केस की थी। उसके बाद आज सुनवाई होनी है। अगर Ahmedabad Court tejashwi yadav के खिलाफ कोई सजा का ऐलान करती है तो फिर tejashwi yadav की मुश्किलें काफ़ी बढ़ सकती है और बढ़ ही नहीं सकती है, उनकी विधायकी भी जा सकती है। तो इस तरीके से tejashwi yadav और लालू परिवार के लिए एक ये बहुत ही बुरी खबर हो सकती है। साथ ही साथ राजद, राजद जिस तरीके से राजद को tejashwi yadav चला रहे हैं। चूँकि लालू यादव अभी मौजूदा समय में अस्वस्थ चल रहे हैं, स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं, तो उनकी अनुपस्थिति में tejashwi yadav ही राजद के खेवनहार के रूप में काम कर रहे हैं और पूरी पार्टी तेजस्वी के साथ ही चल रही है। तो ऐसे में tejashwi yadav के खिलाफ कोर्ट के सुनवाई और फिर जो गुजराती ठग वाले जो मामला है, बात है, उसको लेकर अगर कोई फैसला आ जाता है तो राजद संगठन के लिए भी बड़ी नुकसान की बात हो सकती है। तो आप tejashwi yadav के इस बयान और tejashwi yadav पर इस कार्रवाई और फैसले को लेकर, कोर्ट में सुनवाई को लेकर क्या कुछ राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।